जैंगलीश जैंगलीश दीवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा एक दंद दयावंत चार भुझा धारी माते सिंदूर सोह मुस की सवारी एक दंद दयावंत चार भुझा धारी माते सिंदूर सोह मुस की सवारी पान चड़े फूल चड़े और चड़े मेवा लडवन का भोग लगे संत गरे सेवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा जैंगलीश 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 देवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा अंधन को आख देते कोणिन को काया बांचन को पुत्र देते निर्धन को माया अंधन को आख देते कोणिन को काया बांचन को पुत्र देते निर्धन को माया सूर शाम शर्ण आय सपल की जिसेवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा जैगलिष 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 देवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा माताजा की पार्वती पिता महा देवा ओंगंगन पतै नमो नमा श्री सिंधी विनायक नमो नमा अष्ट विनायक नमो नमा घणपति बपा मूरिया ओंगंगन पतै नमो नमा श्री सिंधी विनायक नमो नमा अष्ट विनायक नमो नमा घणपति बपा मूरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिसित्ह विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिसित्ह विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया ओंगंगणपतई नमो नमः श्रिस्ट विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बंपामोरिया सुख हर्ता दुख हर्ता वाटा विघनाची मुल्वी पुर्वी प्रेम्प पाजयाची सर्वांगी सुन्दर ओटी शेंदूराची कंटी जड़के माण मुक्तावराची जय देव जय देव जय मंगल मुल्ती दर्शुत माती मने कामरा खुल्ती जय दीव जय दीव जय देव जय देव जय मंगल मुल्ती दर्शुत माती मने कामरा खुल्ती जय दीव जय दीव लंबोदर पीतांबर वनिवल वन्दना सरण सोंड वक्र तुंड त्रेनैना दास राम चावाट पाहे सदना संकती पावावे निर्वानी रक्षावे सुर्वल वन्दना जय देव जय देव जय मंगल मुल्ती दर्शुत माती मने कामरा खुल्ती जय दीव जय दीव सेंगुर लाल चड़ायो अच्छा गजमुख को दोंदल लाल विराजे सुत गौरे हर को हाथ लिये गुड लट्टो साई सुर्वर को महिमा कहना जाए लागत हुपद को जय देव जय देव जय मंगल मुल्ती दर्शुत माती मने कामरा खुल्ती जय दीव जय दीव अस्टो सद्धेदा से संकट को बैरी बगन बिनाशन मंगल मूरत अधिकारी कोटी सुरज प्रकाश ऐसी छब तेरी गंदस थल मदमस तक जूले शश गहरी जय देव जय देव जय मंगल मुल्ती दर्शुत माती मने कामरा खुल्ती जय दीव जय दीव भाभगत से कोई शर्णागत आवे संतत संपत सब ही भरपूर पावे ऐसे तुम महराज मोको अतिभावे गोसावे नंदन निशदन गुणगावे जय देव जय देव जय मंगल मुल्ती दर्शुत माती मने कामरा खुल्ती जय दीव जय दीव एक दंताय विखनहे वक्रतुंडाय धी मही तनो दंती प्रचोदयात गजाननाय विखनहे वक्रतुंडाय धी मही तनो दंती प्रचोदयात प्रेम से बोली प्रथम पूझ भगवान गणेश की जय प्रथम पूझ भगवान गणेश हरते हैं सबके कस्ट कलेश हर विपता देते हैं टार एक दंत का हिदे विशार मूशक की करते हैं सवारी मोदक इनको बड़ी है प्यारी जो भी गजारन को है भ्याते महादीव के है ये दुलार मागारी के आखों कितार ज्यानव पुधी के है दाता श्री गणेश है भागय विधाता श्री गणेश का करते वंदर धूप दीप ले पीला चंदर सीता पर इनको है प्यारा ये भगवन हर कश्त हमारा भक्तो भगवान गणेश देवों के देव भगवान शिव और माता पारवती के सबसे छोटे पुत्रे हैं भगवान गणेश की पत्नी का नाम रिधी और सिधी है रिधी और सिधी भगवान विश्वकर्मा की पुत्रियां हैं भगवान गनेश का नाम हिंदू धर्ण में किसी भी शुब कारी करने से पहले लिया जाता है। चल्तत्प के अधीपती, बुधवार और चतुर्थी के स्वामी और केतु एवं बुध के ग्रहादी पती गनेशी के अस्त्रपाश और अंकुष है। गनेशी मुशक की सवारी करते हैं, एक तंत और चतुरवाहू हैं। अपने चारू हाथों में वे क्रमश पाश, अंकुष, मोदत पात्र तथा वर्मुद्रा धारन करते हैं। गनेशी रक्तवर्ण, लंबोदर, शुप्रकर्ण तथा पीत वर्स्त्रधारी हैं। भगवान गनेशी का सत्योग में वाहन सिंह हैं और उनकी भुजाएं दस हैं तथा नाम विनायक है। श्री गनेशी का त्रेता योग में वाहन मयूर हैं। इसलिए इनको मयूरेश्वर कहा जाता है। त्रेता यूग में इनकी भुजाएं छे हैं और रंग श्वेथ हैं। द्वापर यूग में इनका वाहन मुशक हैं और इनकी भुजाएं चार हैं। इस यूग में ये गजानन नाम से प्रसिद हैं और उनका वर्ण लाल है। कल्योग में इनका वाहन घोडा हैं और वर्ण ध प्रेम से बोली भक्तों प्रथम पूझे भगवान गणीश की जै बुधवार है निकावार गणीश है वित्या का भंडार मालक्ष में संग होती पूझा इंसा वर्धाए कोई न दूझा गज का मुख ही धारण करते दुख संता पुगणीश है हरते हर युग के आराध गणीश करना हो जो मंगल का सबसी पहले लो इनका नाम होती तभी है पूझा सपल मन होता है शांत वनिर्मन आओ गणेश को हम सब ध्याए इनकी भक्ती में मन को रमाए है विघन विना शक किरपा करना भगतों की हर विवदा हरना भगतों शिक पुराण के अनुसार एक बार माता पार्वती ने सनान से पुर्व शरीर पर हल्दी का उप्टन लगाया था इसके बाद जब उन्होंने उप्टन उतारा तो इससे एक पुतला बना दिया और उसमें प्राण डाल दिये इस तरह भगवान गणेश की उत्पत्ती हुई इसके बाद माता पार्वती सनान करने चली गए और गणपती को आदेश दिया कि तुम द्वार पर बैट जाओ और किसी को भी अंदर मत आने देना कुस तेर बाद वहां भगवान शिव आए और कहा कि उन्हें पार्वती जी से मिलना है द्वार पाल बने भगवान गणेश ने उन्हें अंदर जाने से रोग दिया इसके बाद शिव गणों और भगवान गणेश के बीच भयंकर युद किया लेकिन कोई भी उन्हें हरा नहीं सका फिर ख्रोधित शिव जी ने अपने त्रिशूल से बालक गणेश का सिर्कार्ट डाला प्रेम से बोली भग्तों प्रथम पूझी भगवान गणेश की जै शिव पुरान की कथा सुनाए गणेश जन्म की बात बताए गई करने पारवती स्नार गर्म मूरत का पल्था महार पारवती ने लगाया अबडट पुत्र का मना की मन ही मन उबटन से एक पुतला बनाया प्रार डाल कर उसे जिलाया पल्था भगतो बहुत विशेश नाम रखा पुतले का गणेश प्यार से सर पर हाथ पिराया गारपाल उनको है बनाया वहां ये तब शव भगवार नहीं पाए उनको पहचार योध हुआ तब बड़ा भयंकर शिव ने काटा बालक का सल भगतो जब माता पारवती को इस बात का पता चला तो रोने लगी और प्रलाय करने का निश्चय कर लिया इससे देव लोग भयभीत हो उठा फिर देदाओं ने उनकी स्तुती कर उन्हें शांत किया भगवान शिव ने गरूर जी से कहा कि उत्तर दिशा में जाओ और जो भी मा अपने बच्चे की तरफ फीर करके सो रही हो उस बच्ची का सिर ले आओ गरूर जी की काफी देर बाद तक ऐसा कोई नहीं मिला अंतता एक हथिनी नजर आई हथिनी का शरीर ऐसा होता है कि वो बच्चे की तरफ मू करके नहीं सो सकती तो गरूर जी ने उस शिशू हाथी का सिर काट कर ले आए भगवान शिव ने उसे बालक के धड़ पर रखकर उसे पुण जीवित कर दिया पार्वती उसे पुनह जीवित देखकर बहुत खुश हुई और तब समस्त देवताओं ने बालक गणेश को आशिरवात दिये भगवान शिप ने उन्हें आशिरवाद दिया कि किसी भी मांगलिक कारी की शुरवाद अगर गणेश पूजा से होगी तो पुस सफल होगा उन्होंने गणेश को अपने समस्त्र गणों का अध्यक्ष खोशित करते हुए आशिरवाद दिया कि विग्न नाश करने में गणेश का नाम सर्वोपरी होगा इसलिए भगवाद गणेश को विग्न हर्ता भी कहा जाता है प्रेम से बोली भक्तों प्रथम पूझे भगवाद गणेश की जै जब हुआ माता को यह ग्यार उनको लगा भारी आगार प्रले करने का प्रण लिया है तब देयों ने स्तुती किया है हे गरुर तुम मुत्तर को चाओ किसी बच्ची के सर को ले आओ गरुर चले शिव के कहने पर पर न मिला किसी बच्ची का सर अंत में हथनी नजर है आई गरुर ने फिर तलवार चलाई पहुच के लाश वो लेकर के सर शिवने जोड़ा उस सर से धर शिवने गनेश को जीवत किया है प्रथम पुजन का वर भिदिया है हे गनेश तुम अजर अमर हो गरा ध्यक्ष तुम सर्वेश्वर हो भगतो एक बार की बात है सभी देवता बहुत ही मुश्किल में थे सभी देवगण शिवजी के शरण में अपनी मुश्किलों के हल के लिए पहुचे उस समय भगवान शिवजी के साथ माता पारवती गणेश और कार्थिके भी वही बैठे थे देवताओं की मुश्किलों को देखकर शिवजी ने गणेश और कार्थिके से प्रश्ण पूछा कि तुम में से कौन देवताओं की मुश्किलों का हल करेगा और उनकी मदद करेगा जब दोनों भाई मदद करने के लिए तैयार हो गए तो शिवजी ने उनके सामने एक प्रतियोगिता रखी इस प्रत्योगिता की अनुसार दोनों भायों में जो भी सबसे पहले प्रिद्वी की परिक्रमा करके लोटेगा वही देवताओं की मुश्किलों में मदद करेगा तेम से बोलिये भक्तों प्रथम पूझे भगवान गणेश की जैर भग तो हुआ ऐसा एक बार सभी देव गए शिब के द्वार सब ने कहा है शिब भगवार करो समस्या का समधार ध्यान में थे भगवान महेश संग कार्थि के गौरी गणेश देवों को देखा है परिशार खरेगा कौन इस खामिदा शिब ने कहा तूनों पूत्रों से कौन करेगा समस्या कुहर गणेश काति के हुए खड़े है लगे सोचने शिवस पर शिव ने कहा की सुनो है पूत्रों इस प्रतियों गिता के अनुसार जो भी विजेता खोशत होगा वही मदद को जाए सवार भक्तों जैसे ही शिव जी ने यह बात कही कार्टी के अपनी सवारी मोर पर बैठकर पृत्वी की परिक्रमा करने चले गए परन्तु गनेश शिव वही अपनी जगह पर खरे रहे और सोचने लगे कि वह मुशा की मदद से पूरे पृत्वी का चक्कर कैसे लगा सकते है उसी समय उनके मन में एक उपाय आया वे अपने पिता शिव जी के और माता पार्वती के पास गए और उनकी साथ बार परिक्रमा करके वापस अपनी जगह पर आकर खरे हो गए कुछ समय बाद कार्टिके पृत्वी का पूरा चकर लगाकर वापस पहुँचे और स्वरम को विजेता कहने लगे तभी शिव जी ने गनेश ची की ओर देखा और उनसे प्रश्न किया क्यों गनेश तुम क्यों प्रित्वी की परिक्रमा करने नहीं गए तभी गनेश ची ने उत्तर दिया माता पिता में ही तो पूरा समसार बसा है चाहे मैं प्रित्वी की परिक्रमा करूँ या अपने माता पिता की एक ही बात है यह सुनकर शिप जी बहुत खुश हुए और उन्हों ने गणीशी को सभी देवताओं के मुश्किलों को दूर करने की आग्या दी साथ ही शिप जी ने गणीशी को यह भी आशिरवा दिया कि कृष्ण पक्ष के चतुर्थी में जो भी व्यक्ति तुम्हारी पूजा और व्रत करेगा उसके सभी दुख दूर होंगे और भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी प्रेम से बोलिये भक्तो प्रथम पुझे भगवान गणीश की जै गए लगाने पृथवी का चक्त कात के हो मूर सवार पर गणेश जी रहे यथावर धर में लगे वो स्वयम विचार उनके मन में उपाए है आया शवगोरी का चक्त लगाया तभी महा कात के है आये स्वयम को हो भी जिता बदाये शिव ने पूझा है शिगणेश से तुम ना गए उशक पिसवार कहा गणेश ने माता पिता से चरणों में आप के है संसार आप का हंगी लगाया चकर विजित हुए मिले मुझको अवसर रसन हुए शिव सन करवार मिला देवों को गणेश कसार भक्तो गणेश पूझन से पहले नित्यादी क्रियाओं से निवृत होकर शुध आसंग में बैटकर सभी पूझन सामागरी को एकत्रित कर पुष्प धूप, दी, कपूर, रोली, मौली, लाल, चंदन, मोदक आदी एकत्रित कर क्रमशप पूझा करे भगवान श्री गणेश को तुलसी दल वद तूलसी पत्र नहीं चड़ाना चाहिए। उन्हें शुध स्थान से चुनी होई दुर्वा को धोकर ही चड़ाना चाहिए। श्री गणेश भगवान को मोदक यानी लड़ू अधित प्रेय होते हैं। इसलिए उन्हें देशी घ की के बनी मोदक का प्रसाद भी चड़ाना चाहिए। श्री गणेश की दिव्य मंत्र ओम श्री गण गण पतय नमा का 108 बार जब करने से विशेश फल की प्राप्ती होती है। श्री गणेश सहित प्रभु शिव व गौरी नंदी कार्दी के सहित संपोन शिव परिवार की प सुध्व स्तात्विक चित्व से प्रसंद रहना चाहिए। प्रेम से बोले भग्तों प्रथम पूझे भगवान गणेश की जय। घर में पर्थारों का जानन जी मेरे घर में पर्थारों घर में पर्थारों का जानन जी मेरे घर में पर्थारों मेरे घर में पधारो लाखता लाखता लाखताओ राम जी आना लक्षमन जी आना संग में लाना से तामया मेरे घर में पधार हो घर में पधार हो गजाननी जी तेरे घर में पधार हो ब्रम्ह जी आना विशन जी आना ब्रम्ह जी आना विशन जी आना भोले संकरजी को ले आना मेरे घर में पधार हो घर में पधार हो गजाननी जी तेरे घर में पधार हो ब्रम्ह जी आना विशन जी आना विशन जी आना लक्षमी जी आना गारी जी आना लक्षमी जियाना गौरी जियाना सरस्वत्ती मया को ले आना मेरे घर में पधारो बिघने को हरना मंगले करना कार जे सुग कर जाना मेरे घर में पधारो कर में पधारो बिघने की मेरे घर में पधारो हो प्रखम पूजय गण पती गण राद जा विघन हरने मंगले शुब का जा जे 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 जड़ पती महाराज हो पारवती सुत अति सुख दायक प्रथम पूजय तुम बूधी विनायत लुम देवों के हो सरताज जे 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 जड़ पती महाराज हो सुर्नर मुनी तुम्ह रे गुण गावे भक्त सभी कृपा फिर पावे तुम्ही पर तुम्ही हो आज जे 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 जड़ पती महाराज हो रिधि सीधिके तुम हो स्वामी परम ब्रह्मा तुम अंतर यामी करते तुम सबके शुभकाज जे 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 लड़ पती महाराज हो शिवशंकरिय के तुम हो प्यारे पारवती के तुम हो दुलारे तरते हैं सब तुम पर नाज जे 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 जड़ पती महाराज हो वक्र तुंद सदन सुखदाता विश्व विनायक भाग विधाता सिर्फर मणियों का है काज जे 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 लड़ पती महाराज हो भालु त्रिपुंड तिलक मन भाय मनी अनमाला मन को सुहाए रखती सदा हापों की लाज जे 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 जड़ पती महाराज ओ पोथी कर में त्रिशूल कुठारं नयन विशाला मन अति प्यारं मोद के भोद लगाई आज जे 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 लड़ पती महाराज हो सुन्दर पीतां बरतन भावे जे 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 जड़ पती महाराज हो मुशक वाहन आपके द्वारे ऐसे दानव आप सुधारे कि ये प्रभु जीने है शुभकाज जे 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 लड़ पती महाराज हो शुभ घड़ी हो याद जनम तुम्हारा अतिमंगल शिव के हो कुमारा ना न तुम्हारे है गिरी राज जे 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 जड़ पती महाराज हो एक समयगो रात अपका अन्हा मन वान छित फन तुमने लीना आये माने सुत्गर्द राज जे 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 जड़ पती महाराज हो गर्भ विना ही सुत्वन आये गण नायक गुण ज्यान कहाए पूजी के प्रथर में रूप जग आज जे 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 जड़ पती महाराज हो गोरा के सुत्व रुदन मचाया सुर्मूनी जन मंगल गाया भर सी सुमन सजे रहे है साज जे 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 जड़ पती महाराज हो शिव गोराने दाने लुटाया हो शिव गोराने दाने लुटाया सुर्मूनी जने को लल्ला भाया देखने आए शनी महाराज जे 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 जड़ पती महाराज हो देख शनी मुख और प्रकाशा लागी नजर भायों मुख रे नाचा गोरा गिरी धरती पर आज जे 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 जड़ पती महाराज हो परवत परेमा तमसा छाया विश्णु सुदरेशन गज मुख लाया मालत की धर मुख गज राज जे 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 जड़ पती महाराज हो शिवशंकर ने प्लाण है डाले अश्ट सीधी नो निधी रखवाले नाम गड़ेश दिये शिववाज जे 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 जड़ पती महाराज हो कोशल बूधी का थे शिव लीन है बूधी का परीचै गणपती दिन है दबते सुमने बहु बरसे आज जे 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 जड़ पती महाराज हो तुम्हरी महीमा बहु विधि जानी करो कृपा मैं हूँ आज्यानी लीखे मुनीद प्रेम जी आज जे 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 जड़ पती महाराज हो कैसे करूँ मैं आप बखाना आप समान ना कोई भगवाना आए अमित्य मी जे गणे डाज जे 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 जड़ पती महाराज सिध्धि विनायक मंगल मूर्ति प्रथम पूच्य भगवान सुक संपति सौ भाग्यका देते हैं वरदान विग्ण विनाशक है गड़िश गोरीबा के संता गण नायक ही करते हैं सिष्टी का कल्याज जै जै गणपति महाराज तुमसे पूरण सब कार जै जै गणपति महाराज तुमसे पूरण सब कार शिवशंकर के दुलारे है पारवती के लाग शोभित चंदन कुमकुम से एक दंत का भाग लंबो दर कहलाते है गौरी फुत्र गणेश बुद्धवार को सुमिरन से खोती क्रिपा विशे जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार भोग लगाते मोदक से मूशक है वाहन चतुर्थी को पूजन इनका देता है फल पावन सबसे पहले होती है गनपति की पूजा ज्यान प्रदाता है भगवन इंसान कोई दूजा जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार ज्यान प्रद्धी के स्वामी गडपति है दयावाण अपने भक्तों को सदा शुभ फल करते प्रदा हाथी समान मुखवाले भूपति धूम्रवन बाधाओं को हरने वाले किरती शूप कर जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जिनके भाल पे चन्द्रमा चतुर्भुजे काक्षर मित्यों को भी हरने वाले अवनी शिक्रे पाकर सर्व परी भगवान है करते तप स्वीकार जै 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 गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार सत्युग में आये भगवन करनी जग उद्धा देवतांतक नरांतक का किये प्रभु संधा अदिती कश्यप के अहां ले विनायक जन दुष्टों का संहार कर किया स्था पित धर जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार त्रेता युग में गणेश रूप में ले खे अवतां सिंधु नामक दैत्य का किया फिर संधा जिद्धी सिद्धी से किये विवाह गड़ेश्वल दुख हरता बन कर आए पहलाए मयु रेश्वल जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार द्वापर में फिर से आए पारवति पूत्र गणेश सिंदुरा सुर कावध करके हरे है कष्ट कलेश मच्छरा सुर ने मचाया था चहूर हहकार तब वक्र कुंड के रूप में लिये प्रभु अबतार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार मच्छरा सुर के पूत्र भी हुए थे अत्याचारी वद्ध किया है दोनों का नंदन मंगल कारी मदासुर नामक असुर था बड़ा ही बलवाज तब एक दंत के रूप में प्रगट हुए भगवाज जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार चार भुजाएं एक दंत और सर हाथी के समा प्रगट हुए गण नायक जब देवुन किया हवाज परशुपाश अंकुष सहित राक्षस को ललकारा हुआ भयानक योग फिल मदासुर को संहारा जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार मोहा सुर कावध करने को फिर लियाबता महोदर रूप में भगवन को किया इश्ट स्वीका कामा सुर के भैसे हुआ था तीनों लोक मिशो विकट रूप में आये गनेश वाहन जिन कामो जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार क्रोधा सुर नामक असूर को सुर्य कथा वरदा लंबो दर के सरूप में आये है तब भगवाज मम नामक एक असूर का बढ़ा था त्याचा विगनेश्वर के रूप में तब किये प्रभु संगा जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार प्रिथवी पर आये एक बार लेके बालत रूप संग में चुटकी भर चावल बस एक चमच दूप सबको कहते थिरते थे बना दो इसका की स्वीकार किया एक विधाने जिन जिसका शरी जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार बुढिया ने चोले को जलाया हरशित अंतरमन कहा प्रभु ने चड़ाओ इस फित सबसे बड़ा बरतन बुढिया ने फिर वही किया हुआ चमत का बाल रूप में आया है घर कोई अवतार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार चावल दूध भगोने में उसने दिया है डा भर गया पूरा बरतन उसका यह कैसा कमा खीर निकाल के बुढ़िया ने बालक को है दिया बाल रूप में गनेश जी ने खीर स्रिकार किया जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार सब को खिला के बुढ़िया ने छिपाई थोड़ी थी भोग लगाए अराध्य को नैनु से बहतानी तब बालक रूप गनेश ने फूल रूप है धारा सोने चांदे से बुढ़िया का भर दिया घर सारा जै जै गनपति महराज तुम से पूरण समकार जै जै नणपति महराद तुम से पूरण समकार ऐसे ही शुब फल देते हैं ओमकार स्वरो एक छाओं की पुर्ती करते योगाधी पुहनु धन और निधि के दाता है शुभाम प्रत मेश्वर कार्पिकेय के भ्राता है रुद्र प्रिय लंबोदर जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार श्वेत रूप में शुद्ध प्रभू है शुभ मुखवाले सुहाग को करते हैं शतायू इनके खेल निराले बाधाओं को हरते हैं विद्र हरता महराज हाथी जैसे आँखों वाले चंद्र है सरकार जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार शिव पारवती के पोत्र का देवों में बड़ा अस्थां अच्छत अविनाशी देते बलबुधी और ग्यान आदिदेव अद्वैत है सीमा रहित असी प्रसनता के दाता है अमोग अजे अभी जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार सबकी रक्षा करने वाले आविन अवनीश भाल चंद्र कहलाते है सब देवों के हैश दान शील और धर्मी है एक द्रिष्टा भगवाद इशान पुत्र के रूप में करते भक्ति प्रदाद जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार गोरे नंदन गोरे सता के हाथी जैसे का सो नहरे रंग की काया में शान्त और वे द्वाद इंद्र नील का पिला कवीशा देते है शुख फर्ल शाश्वत आनंद दायक है मृत्युन जै महाबल जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार अपने भगतों का रखते है प्रभू सदा ही ज्यां सित्धी दाता सुरेश्वरम सब कुछ करते प्रदां जो इस अम्रित वाडी का मन से करते श्रवन वक्रतुंड भगवन देते है यश्वै भव और धन जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार जै जै गनपति महराद तुम से पूरण समकार जै गनपति सद गुन सदन कविवर बदन कृपाद वेगन हरण मंगन करण जै जै गिरे जालान जै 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 गनपति गन राजू मंगल भरण परण शुब काजू जै गज बगन सदन सुख दाता विश्व बिनाय का बोधी विधाता वक्र तुंड शुचि शुंड सुहावन तिलगत्र पुंड भाल मन भावन राजत मरनी मुक्तन उर्माला स्वणम कुट शिर नयन विशाला उस्तक पानी कुठार त्रशूलं मोदक भोग सुवंधित पूलं सुंदर पीता बरतन साजत चरण पादू का मुनी मन राजत धनिश्व सुवन शरानन खाता गौरी लालन वेश्ण में ख्याता रेध सेध तब चमर सुधारे मुशक गाहन सोहत द्वारे कहों जन्म शुब कथा तुम्हारी बतिशुचि पावन मंगल कारी एक समय गेरी राज पुमारी बुत्र है तु तब की नहां भारी भयो यग्य जब पुर्ण अनूपा तब पहुच्यों तुम धर द्वज रूपा अति थे जानी के गोर सुधारी बहुवद सेवा करे तुम्हारे आति पसंद हवे तुम भर दिणा मात पुत्र हित जो तप की नहां मिल ही पोत्र तो ही पोधे विशाला विना गर्भ धारण यही काला गन नायक गुण ग्यान निधाना पूजित कतम रूप भगवाना अस कहीं अंतर धान रूप है पालन पर बालक स्वरूप है बनिश शुरूदन जवही तो मठाना लखे मुख सुख नहीं गौरी समाना सकल मगन सुख मंगल गावही नाभत सुरन सुमन वर्शावही शंभू मा बहुदान लुटावही सुर्मुन जन सुत देखन आवही लखियत आनत मंगल साजा देखन भे आए शनी राजा मिज अब गुण गुणी शनी मन माही मालक देखन चाहत नाही गिर जाक चुमन भेद बढ़ायों उच सब मौर न शनी तुही भायों कहत लगे शनी मन सकुचाई काकरी होश शुमाही देखाई नहीं विश्वास उमार भायों शनी सो मालक देखन कहयों पद तही शनी द्रग कौन प्रकाशा मालक सिर उड़ी गयों अकाशा गिर जां गिरी विकल हव धरने सो दुख दशां गयों नहीं वरने हाहा कार मच्यों कैन नाशा शनी की भोल की सुत को नाशा तुरत गरुड चरही वेश्णों से घायों काट चत सोगज सिर लायों बालक के धड़ उपर धारयों गान मंत्र पढ़ी शंकर डारयों नाम गणेश शंभो तब की है प्रधम पूझ बुधी निधी वर दी है बुधी परिक्षा जब शिव की था प्रित्वी कर प्रदक्षी ना ली था चले शडानन भर भी भोलाई रजे बैठ तुम पोधी उपाई चरण मातों पितु के धर ली थे दिन के साथ प्रदक्षन की दे धनी गनेश कही शिवही ये हरशे नवते सुरन सुमन वहु बरसे तुम्हरी मही माबधी बड़ाई शेश सहस मुख सके लगाई मैं मतिहीन मलीन दुखारी करहू कार्व धिविनय तुम्हारी भजत राम सुन्दर प्रभु रासा जज प्रयाग ककरा दुरवासा अब प्रभु दया दिना पर कीजै अपनी शक्ति भाती कुछ दिन जै श्री गणिश यह जारे सा पाठ करे कर ध्या नितनव मंगल ग्रह बसे लहे जगत संमा संबंध अपने सहस्त्र दश रिशिपंच मीदिनेश पोरण जान साभयों मंगल मूर्ति गणिश संबंध पोरण